इस यात्रा का लक्ष भारत को जोड़ने का है जब हमने ये शुरू किया कन्या कुमारी में यात्रा शुरू की तो मैं सोच रहा था कि नफरत को मिटाने की जरूरत है और मेरे दिमाग में था कि इस देश में सब जगे नफरत फैली हुई है मगर जब मैंने चलना शुरू किया तो सच्चाई बिलकुल अलग थी मैंने मीडिया के बारे में कहा शुरू आत में कहा कि हमारे दोस्त है दोस्त है मगर हमारी बात TV पे कभी नहीं दिखाते है और वो तो तब भी ठीक है वो ठीक है हमारी बात नहीं उठाएं तो ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है मगर ये एक और काम करते है इनकी गलती नहीं है देखिए ये जो यहां कड़े हैं इनसे गुस्ता मत हुई है इनकी गलती नहीं है देखिए मुश्कुरा रहे हैं ये जानते लगान लगी हुई है पीचे से लगान लगी हुई है मगर इनके जो चैनल है ये भी नफरत फैलाने का काम करते है 24 गंटा 24 गंटा हिंदू मुसलिम, हिंदू मुसलिम, हिंदू मुसलिम, हिंदू मुसलिम ये सचाई नहीं है भाईयों भैनो मैं चलाओ कन्या कुमारी से यहां तक ये सचाई नहीं है ये मीडिया में चलाया जाता है फ्लाया जाता है ये देश एक है इन सडकों पे लाकों लोगों से मिला हूँ सारे के सारे एक दूसरे से महपत करते हैं प्यार करते हैं गले लगते हैं तो सवाल उठता है क्योंकि ये नहीं कर रहे हैं इनके पीछे जो शक्ती है इनके पीछे जो शक्ति है वो कर रही है तो सवाल उसका है ये क्यों हो रहा है जब सच्चाई ये है कि देश का आम नागरे चाहिए हिंदू हो, मुस्लिम हो, सीख हो, इसाई हो किसी भी जात का हो वो एक दूसरे से प्यार करता है, महबत करता है एक दूसरे की हिज़त करता है नब प्रश्चिशद लोग इस देश के एक दूसरे से प्यार करते हैं, महबत करते हैं, हिज़त करते हैं देखिए मेरे सामने ये देखिए, घूम के देखिए ये जैन मंदिर है गुर्दवारा है मंदिर है मस्जिद है यह हिंदुस्तान यह सचाई है हिंदुस्तान की और यह नई बात नहीं है हजारों साल से इस देश की सचाई है प्यार से यह देश मिलकर एक साथ रहा है तो सवाल उठता है यह जो मीडिया के लोग है यह नहीं जो इनके पीछे हैं यह नफरत क्यों पहलाना चाहते हैं आपने कभी पूछा अपने आपसे कि मीडिया 24 घंटा कभी कभी मुहपत की बात नहीं करेंगे कभी आपने देखी है कभी टीवी पर देखा कि देखो एक हिंदुस्तानी दूसरे हिंदुस्तानी से गले लग गया कभी देखा कभी नहीं देखेगा सही बात है न सही बात कभी नहीं देखेगा इसका कारण है भाईयों और बेहनों मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आप में से किसी का कभी जेब काटा गया है आपका जेब काटा गया आपका जेब काटा गया तो जब जेब काटा जाता है आपका काटा गया ना तो जब कोई आपका जेब काटा है तो वो क्या करता है सबसे पहले उसे क्या करना पड़ता है नहीं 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 ब्लेड तो बाद में आता है मगद पहले क्या करता है पहले वो आपके ध्यान को इधर करता है आपके ध्यान को बेकर उगर ले जाता है भाई और बेनो ये जो करा जा रहा है आपके ध्यान को हटाने के लिए किया जा रहा है और ये 24 गंटा करते हैं और फिर आपकी जेब काटी जाती है बढ़िया बढ़िया क्योंकि सच्चा ही है 26 गटा हिंदू मुसलिम, हिंदू मुसलिम, हिंदू मुसलिम और पिर जो भी आपका पैसा है किसानों का, मज़़ूरों का आपके एरपॉर्ट आपके पॉर्ट आपकी सडके सिदा किसके जेब में? इनके मालट के जेब में इनको कौन चलते हैं नाम बताओ देखो सब जानते हैं पुरा हिंदुस्तान जानता है भाईयों और बहनों ये नरेंद मोदी जी की सरकार नहीं है ये अमबानी अदानी की सरकार है ये सच्चाई है और ये पूरा पूरा लक्ष इनका आपके ध्यान को इधर से उधर, उधर से इधर करने का है मैं 2800 किलोमिटर चला हूँ 2800 मुझे कही नफरत नहीं दिखी कही इंसा नहीं दिखी कही मारपीट नहीं दिखी मगर जब मैं इनका टेलिविजन कोलता हूँ 24 गंटे मुझे मारपीट, हिंसा, नफरत दिखाई देती है क्यों? क्योंकि ये आपका ध्यान इधर से उधर ले जाना चाहते है जो सच्चे मुद्धे है उस पे आपका ध्यान गल्ती से ना चला जाए जैसे जब कोई आपकी जेब काटता है वो चाहता है कि आपका ध्यान आपके जेब पर लती से भी ना चला जाए ये हो रहा है इस देश में तो आपका ध्यान कहां जाना चाहिए? मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आपका ध्यान जो हिंदुस्तान के युवा है उनकी ओर जाना चाहिए आप किसी भी युवा से पूछ लीजिए, वो आपको बताएगा मैंने एंजिनियरिंग की, मैं डॉक्टर बनने के लिए पढ़ा मैंने आई एस के लिए त्यारी की मैं जज़ बनने की कोशिश करना था पूछो, क्या किया पढ़ाई की, कितने साल की स्कूल, कॉलेज, युनिवर्सिटी सब पढ़ लिए और फिर क्या हुआ, आज क्या करते हो, मजदूरी करता हूँ, पकोड़े बनाता हूँ बेरोजगारी क्यों आई, मैं आपको बताता हूँ और जो हमारे छोटे भी अपारी है जो स्मॉल और मीडियम बिजनिस चलाते है आप अच्छी तरह सुनिए क्योंकि आप इस देश के भविश्य हो अगर इस देश को कोई रोजगार दे सकता है तो इस देश का किसान और ये जो छोटे भी अपारी हैं और small और medium businesses चलाते ही ये लोग है क्यूँ क्यूँकि ये लाकों है ये लाकों में है और कोई 100 लोगों को रोजगार देता है कोई 500 को देता है कोई 1000 को देता है कोई 25 को देता है कोई 35 को देता है और ये लोग देश को रोजगार देते हैं अब इनकी बात करते हैं ये 24 घंटे लगे रहते हैं बैंक के दर्वाजे इनके लिए बंद होते हैं हिंदुस्तान के 2-3 अरब पतियों को 1 लाग करोड, 2 लाग करोड, 3 लाग करोड ऐसे दिया जाता है ये बैंक के सामने जाते हैं इनको धकेल के निकाल दिया जाता है राइट? अब क्या? ठीक है? बैंक का पैसा नहीं दिये, तब भी मानली बात तब भी मानली बात मगर फिर क्या किया? फिर प्रधान मंत्री ने नोट बंदी की और प्रधान मंत्री ने गलत GST लागू की भाई और वेनों ये policy नहीं है ये हत्यार है छोटे वियापारियों को small और medium business वालों को और किसानों को मारने के हत्यार है ये और जब इन्होंने ये काम किया तो देश के जो युवा है उनको रोजगार नहीं मिल सकता सवाल नहीं उठता क्योंकि जो रोजगार देने वाले हैं उनकी रीड के हड़ी आपने तोड़ दी किसके लिए तोड़ी किसके लिए तोड़ी इनके जो मालिक है उनके लिए तोड़ी गेम को समझो अब देखिए अब आगे चलते हैं युवाव की बात की Smaller Media Business वालों की बात की दुकंदारों की बात की अब सडकों पे मुझे हजारों किसान मिले है एक सेकंड में पहचान लेता हूँ जैसे ही हाथ मिलाता हूँ समझ आ जाता है ये मज़़ूर है या ये किसान है हाथ से पता लग जाता है छेले हुए हाथ होते है अच्छा एक और सवाल है जो मैं सोच रहा हूँ प्रेस वाले ने मुझे पूछा प्रेस वाले ने मुझे पूछा क्या आपको ठंडरी लगती और मैंने सोचा ये मुझे से पूछ रहे हैं ये हिंदुस्तान के किसान से क्यों नहीं पूछते ये हिंदुस्तान के मज़़ूर से क्यों नहीं पूछते ये हिंदुस्तान के गरीब बच्चों से क्यों नहीं पूछते फिर कहते देखो टाईस सो किलोमेटर चल लिए कोई बड़ी बात नहीं है पूरा हिंदूस्तान चलता है जिन्दगी भर चलता है किसान चलता है मज़़ूर चलता है फैक्टरी में जो काम करते हों चलते है तो हमने ये कोई बड़ा काम नहीं किया भाईयों और बैने ये पुरा हिंदुस्तान करता है, रोज करता है हम अटाइस सो किलोमेटर चलते हैं किसान शायद जिंदगी में दस हजार पंदरा हजार, बीस हजार चल लेता है तो मैं चाहता हूँ कि ध्यान सही चगे जाए अब बीजेपी ने धर्म की बात उठाईए हिंदु धर्म की बात करते हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ हिंदु धर्म में कहां लिखा है कि गरीबों को कमजोर लोगों को कुछलना चाहिए कहां लिखा है कहां लिखा है कि कमजोर लोगों को मारना चाहिए कहां लिखा है मुझे बताओ मैंने तो कहीं नहीं पड़ा मैंने गीता पड़ी है उपनिशत पड़े है कहीं नहीं पड़ा मैंने आपने पड़ा थाहीं गले लगाने की बात होती है अच्छा ठीक है देखिए अब ये लोग देश में डर फैल आ रहे हैं नफ़त में दिखी बगर डर दिखा किस के दिल में डर किसान के दिल में युवाओ के दिल में छोटे दुकानदारों के दिल में small or medium business जो चलाते हैं उनके दिल में माताओ बेहनों के दिल में मुझसे कहती है राहुली BJP की सरकार में हम तो सडक पर शाहम को सडक पर नहीं निकल सकते तो दर फेला दिया है सई? सई? अच्छा आपने शिप जी की फोटो देखी है उसमें उनका हाथ ऐसे देखा आपने इसको क्या कहते है इसको क्या कहते है इसको अभे मुद्रा कहते है इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है डरो मत तो शिप जी कहते है डरो मत हिंदू धर्म कहता है डरो मत और ये लोग 24 घंटा इस देश में डर फैलाने की कोशिश करते हैं अच्छा एक और मज़े की बात बताता हूँ आपको मैं सोच रहा था आपने ये यात्रा देखी होगी इसमें आपको हिंसा दिखी नहीं दिखी किसी ने किसी को मारा किसी ने गाली दी नए आपने इसमें नफरत देखी बिल्कुल नहीं इसमें किसी ने ये पूचा भई या तुम्हारा धर्म क्या है किसी ने का भई तुम हिंदू हो मुसल्मान हो सिक हो इसाई हो क्या हो किसी ने ये पूचा तुम्स्त्री हो या पुरुष हो किसे नहीं हो पूछा तुम्हारी क्या जाहत है बिल्कुल नहीं कपड़े भी नहीं पूछे कपड़े भी नहीं पूछे अच्छा इसमें आपने देखा होगा पता नहीं आपने देखा या नहीं इसमें कुट्टे भी आए कुट्टे भी आए इसमें कुट्टे आये और अगर आप टीवी देख रहे होते हैं आपने गुट्वी देख के होगी कुट्टे को किसी नहीं मारा किसी नहीं मारा इसमें गाय भी आई बहस भी आई सूर भी आई मैंने देखा वो तो सब जानवर आए सब लोग आए और यहाँ पे कोई नफरत नहीं थी जैसा हमारा हिंदुस्तान है वैसे यह यात्रा है कोई नफरत नहीं, कोई हिंसा नहीं कोई गलत सवाल नहीं कभी कभी कोई गिर जाता जैसे हमारे हर्याना के PCC गिरे धड़ाम से गिरे, केरला के सब नेता गिर गए एक सेकंड में लोग उनको उठा लेते थे एक सेकंड में टाइम नहीं लगता था यह है हिंदुस्तान नहीं देखिए, मैं मैं आपको एक बात बताता हूँ सचा ही समझनी होगी सचा ही है कि जैसे इन पर लगाम लगी हुई है वैसे इंदुस्तान के प्रधान मंत्री पर भी लगाम लगी हुई है उनकी गल्पी नहीं है, वो समाल नहीं पा रहे हैं कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, उनकों कंट्रोल कर दिया है नहीं मैं सच बोल रहा हूं, मैं सच बोल रहा हूं क्योंकि आप देखिए, एड़पोर्ट भी उनके, पोर्ट भी उनके, एग्रिकल्चर के स्टोरीज डिपो भी उनके, और क्या उनका, हाँ, लाल किला भी उनका, लाल किला भी उनका, सारे के सारे पब्लिक सेक्टर की कंपनिय हैं उनकी, और क्या उनका, रेलवेज उनकी, अभी भाईयों बहनों ताज महल भी चला जाएगा, तो सब कुछ उनका, तो ये देश की सचाई है, आईवेज भी उनके, सेलफोन भी उनके, मगर सचाई हमारी, आप देखिए, मैं आपको बताता हूँ, आपको मैं बताता हूँ, अपनी कहानी बताता हूँ, जब मैं राजनेती में आया, 2004 में आया, हमारी सरकार थी, चुनाव जीते थे, और ये प्रेस वाले 24 गंटा मेरी प्रशंसा करते थे, 24 गंटा, 24 गंटा, राहूल गांदी, राहूल गांदी, राहूल गांदी, राहूल गांदी, फिर मैंने क्या किया, मैं चला गया भटा परसॉल, नहीं सुनो, आपको समझना है, ये है क्या, मैं भटा परसॉल गया, और मैंने किसानों का जो, जमीन का मामला है, उसको छेड़ दिया, और भाई और बहनों, जैसे ही मैंने किसानों का जमीन का मामला छेड़ा, वैसे ये मेरे पीछे पढ़ गए, उसके बाद, जमीन अधिकरन बिल, बटा परसॉल के बाद, जमीन अधिकरन बिल लाया, कॉंग्रेस की सरकार लाई, उसके बाद, तो पूरा फूल टाइम, 24 प्रधान मंत्री जी ने, BJP ने, मैं आपको सच्चाई के बारे मैं बताना चाह रहा हूं, प्रधान मंत्री ने, BJP ने हजारों करोर रुपए लगा दिये, मेरी शवी को खराब करने में, हजारों करोर रुपए, और आपने देखा होगा, मैंने एक शब्न नहीं बूला, ब बिल्कुल चुप मैंने एक सब नहीं बोला यह गल्ट बोल रहे हैं यह ठीक नहीं है ना मैं बिल्कुल चुप चुप क्योंकि मैंने कहा चलो देखता हूं कितना दम है और लगाया पूरी की पूरी मीडिया लग गई वाट्सेप पे लगाया फेस्बुक पे लगाया सब चगे 24 घंटा राहूल गांदी के बारे में कुछ नहीं बोला मैंने पूरे देश में फेला दिया और फिर एक महिने मैंने आपको सचाई दिखा दी और पूरा पूरा खतम देखो सचाई कैसे काम करती है सचाई को छुपाया नहीं जा सकता है कही न कहीं से सचाई बाहर आ जाती है और यह यात्रा हिंदुस्तान को जोडने की है क्यों क्योंकि इस नफरत से इस दर से हमारे प्यारे देश को नुक्सान हो रहा है यह सचाई है और इसलिए हमने यह यात्रा कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक शुरू की है और यह जो हमारा तिरंगा है इसको हम स्रीनगर में जाके वहाँ पे लेराएंगे और आप में से हजारों लोग हमारे साथ चलोगे हजारों लोग चलोगे तो भाई और मेहनों देखिए सच्चा मुकाबला दुन्या में सच्चा मुकाबला चाइना और हिंदुस्तान के बीच में है ठीक है चाइना ने 2000 स्क्वेर किलोमेटर हमारी जमीन ले ली है प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि हमारे बॉर्डर के अंदर कोई नहीं आया तो भाईया प्रधान मंत्री जी अगर कोई नहीं आया तो हमारी सेना उनकी सेना के साथ 21 बार क्यों बात कर रही है और हमारे जो सेना के लोग हैं हमारे डिफेंस पॉर्सेस के लोग हैं वो क्यों कह रहे हैं कि चाइना ने हमारी जमीन ले ली है मगर देखिए competition आर्थिक है मुकाबला आर्थिक है यह आपके जो सेल फॉन है यह आपके जो शोट है जूते हैं इसके पीछे आप देखिए फैस वालों के जो कैमरा है इसके पीछे देखिए उसके पीछे आपको लिखा लिखा दिखेगा main in China हमें शर्ट के पीछे, सेल फोन के पीछे, जूतों के नीचे Made in India लिखना है और एक ऐसा दिन आना चाहिए जब चाहिए में कोई युवा नई जूते खरीदे, उसके नीचे देखे Made in New Delhi India ये हिंदुस्तान चाहिए इसी से हमारे युवा परोजगार मिलेगा तो ये, ये करना ही पड़ेगा, चोईस नहीं है और ये हम करके दिखा देंगे, ये देश कर सकता है करके दिखा सकता है आप, आप सबने इतना प्यार दिया आपने इतना प्यार दिया मैंने भाशन में राजस्तान में कहा था आपके नफरत के बाजार में हम महबत की दुकान खोलेंगे आपने लाखों दुकाने खोल दी है आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्का जैहिद आप सामने खोलेंगे लाजस्तान में राजस्तान में राजस्तान में